Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए जो नया पाठ लेकर आई हूँ वो लिखित है सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा। पाठ का नाम है sandhya ke Baad। ये एक कविता है, काफी लंबी कविता है। संध्या जब होती है अर्थात जब शाम होती है तो किस किस तरीके से परिदृश्य बदलते हैं, जो जो घटित होता है वो सब, और लोगों के मन में क्या चीजें चलती हैं, ये सभी चीज का वर्णन सुमित्रा नंदन पंत जी ने इस कविता में किया है। तो चलिए देखिए पहले कविता क्या है। सिमटा पंख सांझ की लाली जा बैठी तरु अब शिखरों पर, ताम्रपर्ण ताम्रपर्ण पीपल से शतमुख झरते चंचल स्वर्णिम निर्झर, ज्योति स्तंभ सा धस सरिता से सरिता में सूर्य क्षितिज पर होता ओझल, वृद्ध जीव्या विस्थल से केचुल सा लगता चित कबरा गंगा जल, धूप छाव के रंग की रेती अनिल उर्मियों से सर सरपांकित, नील नहरी नील लहरियों से लोड़ित, पीला जल रजत जलद से बिंबित, सिकता सलिल समीर सदा से स्नेह पाश में बंधे समुज्ज्वल, अनिल पिघल कर सलिल सलिल ज्यो गति द्रव्य खो गया लवोपल। तो अब यहां पर क्या दिया है, शाम हो रही है, वहां से वर्णित शुरू हुआ है। सिमटा पंख सांझ की, इन्होंने बोला क्या है कि सांझ को एक पक्षी की तरह इन्होंने इस्तेमाल किया। पक्षी जैसे, पक्षी क्या है, अपना पंख समेट कर जो है वो पेड़ की डाली पर बैठ जाता है। उन्होंने बोला है क्या, सांझ रूपी जो पक्षी है जा बैठा तरु अब शिखरों पर, और तरु यानी कि पेड़ों की डाली पर पंख को समेट कर बैठ गया है। ताम्रपर्ण पीपल से शतमुख झरते चंचल स्वर्णमी निर्झर, और डूबते हुए सूरज से, डूबते हुए जो ताम्रपल पीपल से शतमुख झरते चंचल स्वर्णमी निर्झर, और डूबते हुए सूरज की जो लालिमा है वो उन पेड़ों से झरते हुए जैसे आ रही है, जैसे वो पत्ते पीतल के हो गए हैं। ज्योति स्तंभ सा धस सरिता में सूर्य क्षितिज पर होता स्थल, और जो एक ज्योति का जो स्तंभ यानी कि खंबे की तरह जो सूरज है वो नदी के जल में ओझल होता जा रहा है, यानी कि डूबता जा रहा है। वृद्ध जीव्या विथल केचुअल सा लगता चित कबरा जंजाल, और क्या है वहां पर क्षितिज में ओझल हो रहा है, और जो क्या कहते हैं वहां का जल है, जल पे जो उसकी परछाई पड़ रही है, जैसे लग रहा है एक जो क्या कहते हैं अजगर है वो अपनी जीभ को बाहर निकाल कर लेटा हुआ है। लगता चितकबरा गंगा जल, और गंगा जल कैसा लग रहा है, चितकबरा सा लग रहा है, क्योंकि लहरें उठती तो कभी आपको उसमें रोशनी पड़ती है कभी नहीं पड़ती है, तो वो क्या लगता है, चितकबरा सा लगता है, कहीं रोशनी है कहीं नहीं है।
धूप छांव के रंग की रेती अनिल उर्मियों से सर्पांकित। और धूप हवा चलने के कारण क्या हुआ है, जो क्या कहते हैं नदी के किनारे की जो रेत है उनमें ऐसे करके लकीरें बन जाती है ना, लहरें आने के कारण लहरें ऐसे आती हैं तो उसमें ऐसे ऐसे करके लकीरें बन जाती हैं। तो वही कह रही है कि वो लकीरें ऐसी लग रही हैं जैसे कि वहां पर सांप हो, सांप जो है वो वहां पर लेटा हो। नील लहरियों में लोड़ित पीला जल रजत जलत में। और क्या है, वो जो नीला जल है, नीला जल जो अब जहां पे सूरज डूब गया है वहां के उस नीले जल के ऊपर जो है सफेद बादल के, नीले जल पे जब सूरज की रोशनी पड़ रही है तो वो पीला पीला सा हो गया है और उसके ऊपर सफेद रजत बादलों का झुंड है। सिकता सलिल समीर सदा से, और उससे क्या है, समीर हवा के धीरे धीरे झोंके को वो सेक रहा है, बादलों को वो हल्के हल्के थपेड़े मार रहा है। इसने पाश में बंधे समुज्वल, और ये दोनों ही इसने यानी प्यार के बंधन में बंधे हुए। अनिल पिघल कर सलिल सलिल जो गति द्रव्य खो वन गया ल्योपल। और क्या है, अनिल यानी कि जो हवा है वो धीरे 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 मध्यम धीरे धीरे ठंडी ठंडी हवा अब बहने, शाम के समय क्या होती है, हवा ठंडी हो जाती है, तो वो धीरे धीरे अपनी गति को, द्रव को जो है पानी को वो धीरे धीरे सहला रही है, द्रव नदी के पानी को वो धीरे धीरे चल रही है और धीरे धीरे उस नदी के पानी को प्यार से सहलाती हुई चल रही है। अब इसकी व्याख्या क्या है देखते हैं। कवि ने संध्या को पक्षी माना है। संध्या रूपी पक्षी अपने पंखों को समेट कर पेड़ की सबसे ऊपर शाखा में बैठ गया है। अतः संध्या की लालिमा जब पेड़ के ऊपर शाखरों शाखा शाखाओं पर दिख रही है, तांबे के समान पीपल के पत्तों की तरह कई मुंह वाले चंचल झरने सुनहरी धाराओं में बह रहे हैं। इनके जल पर पीला प्रकाश पड़ रहा है जिससे वे तांबे के समान दिखाई दे रहे हैं। दूर क्षितिज पर उतरता सूर्य नदी में एक स्तंभ के समान दिखाई दे रहा है। गंगा का चितकबरा पानी ऐसे लगता है जैसा कोई थका अजगर लेटा हो। संध्या की लालिमा में नदी तट की रेती धूप छांव रंग की है, वह हवा में बहने पर सांप का रूप ले लेती है। नदी के नीले जल की लहरों पर सूर्य के प्रतिबिंब पड़कर उसे पीला बना रहे हैं। सूरज डूबता है तो उसका जो छाया वो पीली पीली पड़ती है तथा उस पर बादलों की सफेद रजत जैसी दिखाई देती है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे हवा पिघलकर पानी बनता है तथा पानी अपनी गति में तरल होकर खोकर ओले का रूप धारण करता है। तो बादल कैसे लगने लगे अंत में प्रतीत होकर वो ओले के रूप में इस तरह प्रकृति में बदलाव होते हैं। शाम के समय इस तरह प्रकृति में बदलाव हो रहे हैं। अब आगे क्या है, शंख घंट बजते मंदिर में लहरों में होता लय कंपन, दीप शिखा सा ज्वलित कलश नभ में उठता करा करता नीराजन।
तट पर बगुलों सी वृद्धाएं विधवाएं जप ध्यान में मगन, मंथर धारा में बहता जिनका आदर्श गति अंतर रोदन। दूर तम, तमस रेखाओं सी उड़ती पंखों की सी चित्रित सोन खगों की पांति। आर्द्र ध्वनि से नीरव नभ करती मुखरित स्वर्ण चूड़ सी उड़ती गोरज। किरणों की बादल सी जलकर तरत तीर सा जाता नभ में ज्योति पंखों कंठों सास्वर। अब उन्होंने बोला शाम के समय संध्या आरती होती है, शाम के समय मंदिरों में संध्या आरती होती है, तो वो संध्या आरती हो रही है। क्या है? शंख घंट बजते मंदिर में, मंदिर में शंख और घंटे बज रहे हैं। लहरों में भी लय कंपन और साथ में लहरों की भी जो आवाज है वो आ रही है। दीप शिखा सा जलित कलश नभ में उठता करता निर्जन। और सूरज भी क्या है, जैसे दीपक कलश के ऊपर दीपक रखता रखा होता है, जलता रहता है मंदिर में और अर्चना कर रहा होता है ईश्वर की, उसी तरह वो डूबता हुआ सूरज भी ईश्वर की आराधना कर रहा है। तट पर बगुलों सी वृद्धाएं, और तट पर कौन बैठी है? बगुलों जैसी वृद्धाएं। वृद्धाएं क्या, सॉरी, जो वृद्धाएं हैं, वृद्ध विधवाएं जो हैं वो क्या है, उन्होंने सफेद वस्त्र धारण किया हुआ है तो बगुलों जैसी लग रही हैं। विधवाएं जप ध्यान में मगन, और विधवाएं क्या कर रही हैं, वो जाप कर रही हैं, जाप में मगन है। मंथर धारा में बहता जिनका हृदय गति अंतर्रोदन। और तट पर जब वो बैठी हुई हैं तो वहां की नदी की जो धारा है उसमें उनके अंदर मन में जो भी दुख तकलीफ चल रही है वो सभी नदी की धारा के समान बहता बहते, जैसे नदी की धारा बह रही है वो अपने अंदर के सारे दुख तकलीफ को उस नदी में निकाल कर डाल रही हैं। दूर तमस रेखाओं सी उड़ती पंखों की सी चित्रित। और शाम को क्या है, दूर आसमान में जो है उड़ते हुए पंखों, चिड़ी पक्षियों की जो है एक रेखा सी चित्रित होती दिखाई देती है। सोन खगों की पांकी और पक्षियों की, सोन पक्षियों की जो है उड़ते हुए पक्षियों की पंक्तियां जो साथ में उड़ते हैं, लाइन बना के उड़ते हैं ना वो वाले, तो वो चित्रित रेखा एक गतिज रेखा यानी कि दूर तमस में कहीं दूर आकाश में जो है वो एक रेखा बनाते हुए सोन पक्षियों की पंक्तियां उड़ रही हैं। आर्द्र ध्वनि से नीरव नभ करती मुर्गर, और उनकी आवाज, उनकी तीखी आवाज से जो है वो पूरा नभ जो है, नभ यानी आकाश, वो गुंजित हो रहा है। स्वर्ण चूर सी उड़ती गोरज, और क्या है, शाम के समय गायें वापस आ रही हैं तो उनके खुरों से क्या है, धूल उड़ रही है, उससे क्या हुआ है, किरणों सा बादल सी जलकर, और जो सूरज की जो किरणें, डूबते हुए सूरज की जो किरणें हैं वो हल्की सी धुंधली हो गई हैं।
सनस तीर सा जाता नभ में ज्योति पंखों कंठों का स्वर। और क्या है, इस शांत नभ में उन पक्षियों का सर, स्वर जो है एक तीर की तरह तीखा सा चुभता है, जैसे एक तीर सन्न करके निकल जाता है उसी तरह इनकी आवाज भी एकदम एक तीर के समान सन्न सी निकलती हुई सी प्रतीत होती है। अब इसका अर्थ कैसे लिखेंगे हम? शाम के समय मंदिरों में आरती होने की तैयारी शुरू हो जाती है, शंख और घंटे बजने लगते हैं, जिससे नदी की लहरों में कंपन होने लगता है। दीपक की लौ के समान कलश भी सूर्य की लालिमा में आकाश के ऊपर उठकर अपनी आरती करता दिखाई पड़ता है। नदी के तट पर वृद्ध औरतें बगुलों के समान लगती हैं। सफेद कपड़ों में बगुले एक की सी लगती हैं, जैसे उनके मन की पीड़ा नदी में समा जाती है, उनका दुख जैसे कोई समझ नहीं पाता। मतलब उनका जो दुख है कोई नहीं समझ पा रहा, सिर्फ वही समझ पा रही है और उनका सारा दुख जो है नदी में जा रहा है। आकाश में दूर जब पक्षी उड़ रहे होते हैं तो वे पंक्ति में अहंकार सा प्रतीत होता है। उनके गुंजन से सारे आकाश में चहचहाट हो जाती है। शाम को जब गायें वापस आती हैं तो उनके खुरों से धूल भी उड़ रही होती है। इस धूल सूर्य प्रकाश में सुनहरी सी प्रतीत होती है, यानी कि सुनहरा धुंधला हो जाता है और सुनहरा सुनहरा सा पूरा आसमान दिखने लगता है। जब आकाश में पंक्षियों के कंठ का सन्न करता तेज स्वर गूंजता है तो वह आकाश में तीर की तरह सन्न से निकलता है। उनकी आवाज इतनी तीखी होती है जैसे तीर सन्न से निकल जाता है, वैसी ही तीखी आवाज पूरे आकाश में गुंजित हो जाती है। अब आगे क्या है, लौटे खग गायें घर लौटी, लौटे कृषक शांत शथल डग पर डग धर, छिपे ग्रहों में मलान चराचर, छाया भी हो गई अगोचर। लौटे पैठ से व्यापारी भी जाते घर उस पार नाव पर, ऊंटों घोड़ों के संग बैठे खाली बोरे पर हुक्का भर। जाड़ों में सूनी द्वाभा में झूल रही निशी छाया गहरी, डूब रहे हैं निष्प्रभ विषाद में खेत बाग ग्रह तरु तट लहरी। विरा गाते गाड़ी वाले हुक हुक लड़ते कुकुर, हुआ हुआ करते सिहार देते विषण निशी बेला को स्वर। तो इसमें क्या दिया हुआ है, लौटे खग यानी कि पक्षी और गायें जो हैं वो लौट आए, अपने अपने घरों में लौट आए हैं। लौटे कृषक शांत शथर डग पे, और जो पतले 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 जो डग हैं घरों की तरफ आते हुए कृषक भी वापस आ गए, किसान भी वापस घर को आ गए हैं। छिपे ग्रहों में मलायनचर और चराचर मतलब जितने भी पशु और जानवर थे वो सभी अपने घरों में वापस आ चुके हैं। छाया भी हो गई अगोचर। अब क्या है, रात में तो छाया रहती नहीं है, दिन में छाया रहती है, तो इस छाया हो गई अगोचर का अर्थात मतलब जो परछाई थी वो गायब हो गई, अर्थात अंधकार हो गया है।
लौट पैठ से व्यापारी भी जाते घर उस पार नाव पर। और क्या है, अब व्यापारी भी अपने कार्य से लौट आए हैं और नाव पर बैठकर अपने घर को जा रहे हैं। ऊंटों घोड़ों के संग बैठे खाली बोरों पर हुक्का भर। और कुछ लोग क्या है, वो ऊंटों और घोड़ों पर बैठे हुए हैं, खाली बोरों पर बैठे हुए हैं जो हुक्का फूक रहे हैं। जाड़ों की सूनी द्वाभा में, अब ये जाड़ों की शाम है तो जाड़ों की शाम कैसे होती है, बहुत सन्नाटी सी होती है, वही है जाड़ों की ये सूनी जो शाम में झूल रही निशी छाया गहरी। और ये जो रात आ रही है ये बहुत ही शांति भरी हुई है। डूब रहे निष्प्रभ विषाद में खेत बाग मृग तरु तट लहरी। और इन सभी शांत वातावरण में अपने दुखों के साथ में खेत बाग घर पेड़ तट लहरें सभी डूबते चले जाने, अर्थात इन सभी पर धीरे धीरे करके अंधेरा छाता जा रहा है। जब सूरज ढलता है ना तो ये सभी को लिया है कि इन सब पे अंधेरा छा रहा है, मतलब निराशा छाती चली जा रही है। इन्होंने अंधेरे को एक निराशा के रूप में लिया है कि अंधकार छाता जा रहा है। विरह गाते गाड़ी वाले, और गाड़ी वाले जो वापस अपने घर आ रहे हैं वो विरह के गीत गा रहे हैं। और भू भू करके जितने कुत्ते हैं वो सभी लड़ रहे हैं और सियारों के हू हू करने की आवाजें आ रही हैं। और इन आवाजों से जो निशी बेला है यानी कि रात का स्वर जो है वो बहुत ही ज्यादा डरावना होता जा रहा है। कैसे इसका अर्थ लिखेंगे? शाम के समय पक्षी और गायें अपने घरों को लौट रहे हैं। किसान भी सारा दिन मेहनत करके थके हुए घरों को लौट रहे हैं। सभी जीव अपने अपने रहने के स्थानों में जा छिपे हैं। अब तो अंधेरे के कारण पक्षियों की छाया भी नहीं दिख रही है, यानी अंधेरा हो गया, ऐसे किसी की छाया नहीं दिख रही। बाजार से व्यापारी भी अपने घर नाव में बैठकर लौट गए। वे ऊंट घोड़ों के साथ खाली बोरों पे बैठकर हुक्का पी रहे हैं। सर्दियों में शाम और रात के मिलने पर चारों ओर सूनापन है। ये समझते हैं ना, शाम का समय, सर्दियों में जब शाम होती है तो बहुत ही सूनापन, सन्नाटा सा रहता है। संध्या बीत जाने पर रात की छाया गहराती जा रही है। इस अंधकार में खेत, बाग, घर, पेड़, तट और लहरों की चमक भी डूबती जा रही है। मतलब ये सभी रात के अंधेरे में डूबते चले जा रहे हैं। अब इसके आगे क्या दिया है? माली की मंडलाई से उठ नभ के नीचे नभसी धूमाली, मंद पवन में तिरती नीली रेशम की सी हल्की जाली। बत्ती जला दुकानों में बैठे सब कस्बे के व्यापारी, मौन मंद आभा में हिम की ऊंग रही लंबी अंधियारी। धुआं अधिक देती है टिन की डिबरी कम करती उजियारी, मन में कड़ अवसात श्राती आंखों के आगे बुनती जाला, छोटी सी बस्ती के भीतर लेन देन के थोथे सपने, दीपक के मंडल में मिलकर मंडराते घिर सुख दुख अपने। तो अब यहां पर इसमें क्या दिया गया है, माली की मडलाई में उठ, यानी कि जो गली है, गली के घरों में जो है अब धीरे धीरे जो है लौ जलने लगी है। तो जो डिबरी होती, छोटी सी लौ बत्ती जलाई जाती है रोशनी के लिए, वो जलाई जा चुकी। नभ के नीचे नभ सी, अब चूल्हे भी जल रहे हैं, डिबरियां भी जल रही, तो उससे जो उठने वाला जो धुआं है वो एक परत सी बनाती है वातावरण में, एक सफेद सफेद सी परत बनाती है, धूमल सी एक छोटी सी हल्की सी लाइन बना देती है। वही है नभ के नीचे नभ सी धूमाली, यानी कि आकाश के नीचे वो एक छोटा सा बादल का आकार, बादल सा बना देती है। मंद पवन में तिरती, और धीरे धीरे हवन में, हवा में वो धुआं जो है वो तिर, तिरता रहता है, बैठा धीरे धीरे बहता रहता है। नीली रेशमी सी हल्की सी जाली, और ये जो हल्की सी जो, जो नीली नीली सी जो जाली बनती है धुएं के उठने वाली, जो हवा में तिरती रहती है, ये धुएं से जो उठती है वो नीले रंग की पतली सी जाली हवा में तैरती रहती है। बत्ती जला दुकानों में बैठे सब कस्बे के व्यापारी, और इस कस्बे में जो भी व्यापारी हैं वो अपनी अपनी दुकानों में जो है वो बत्ती जलाकर बैठ गए, एक छोटी सी ढिबरी जलाकर बैठ गए हैं। मौन मंद आभा में हिम की ऊंग रही लंबी अंधियारी, और मौन है यानी कि यहाँ पर कोई ज्यादा कोई सामान लेने वाला तो है नहीं, सन्नाटा छाया हुआ है क्योंकि इस गांव में गरीबी ज्यादा है, तो क्या है मौन मंद आभा में, यानी अपने घर अपने उसमें जलाकर बैठे हुए हैं, मगर कोई सब मौन है, शांत है, कोई भी चहल पहल नहीं। हिम की ऊंग रही लंबी अंधियारी, यानी कि जो सर्दी की जो रात है वो बहुत ही अंधियारी है और इसमें बहुत सन्नाटा छाया हुआ है। धुआं अधिक देती है टिन की ढबरी, कम करती अंधियारी उजियाली। तो क्या है, ये जो टिन की डिब्बी जलाई जा रही है ये धुआं बहुत ज्यादा करती है मगर उजाला बहुत ही कम करती है, जो व्यापारियों ने अपनी दुकानों पर जलाई हुई है वो। मन में कड़ अवसाद शांति, और उस जो डिबरी जल रही है उसी की लौ में जो है व्यापारियों के मन में दुख और शांति का भाव उत्पन्न हुआ है। आंखों के आगे बुनती जाली, और ये दुख और तकलीफ उनके आंखों के सामने एक जाला, एक खाखा सा तैयार कर रही है उनकी यादों का। छोटी सी बस्ती के भीतर लेन देन के थोथे सपने, ये छोटी सी बस्ती है और यहाँ पर लेने देने वाला ज्यादा नहीं, कोई व्यापारी सामान को मतलब व्यापारी के पास कोई सामान खरीदने आता ही नहीं, तो लेन देन यहाँ पर कुछ होता ही नहीं है। दीपक के मंडल में मिलकर मंडराते घिर सुख दुख, और उस दीपक की लौ में व्यापारियों के व्यापारियों के आगे उनका सुख दुख जो है वो मंडराने लगता है। उनके जीवन की जो पुरानी यादें हैं, उनके जो सुख हैं, दुख हैं, तकलीफें हैं, वो सभी उनके आगे मंड, उनकी आंखों के आगे मंडराने लगते हैं। अब इसका अर्थ देखेंगे। शाम होते ही गांव के गली के घर में धुआं सा उठने लगता है जो आकाश जैसा दिखता है।
वह धुएं की पंक्ति हवा में ऐसी तैरती प्रतीत होती है, नीले रेशम की हल्की सी जाली हो। इसी समय में गांव कस्बे का दुकानदार रोशनी के लिए बत्ती जला देते हैं। इस मूक प्रकाश की चमक में सर्दी की रात बर्फ सी ऊंघती सी प्रतीत होती है। मतलब सर्दी की रात है और बर्फ जैसे ठंडा हो जाता है ना, उस तरह कोई भी सन्नाटा नहीं है, चारों तरफ ऊंघती है एकदम। यह दिन दिन की डिबरी से बत्ती लगाकर जलाई जाती, टिन की डिब्बी से जलाई जाती है, जो रोशनी तो बहुत कम देती है पर धुआं अधिक देती है। मन का दुख आंखों से निकलकर जला भुनता सा प्रतीत होता है। गांव का दुकानदार परेशान रहता है। वह एक छोटी सी बस्ती है, इसमें लेन देन की बातें बेकार हैं। मतलब कोई भी यहाँ पर कोई कितना सामान लेने के लिए आएगा, खरीदने के लिए आएगा, बस वो शांति से बैठे इंतजार कर रहे हैं। ना ग्राहक ना यहाँ ग्राहक ना के बराबर हैं, आए भी बहुत कम हैं। दीपक की लौ के मंडल के आसपास ही सुख दुख के सपने मंडराते रहते हैं। यानी कि जैसे उनके सुख दुख है, उनकी लौ है, लौ जल रही है, रोशनी दिख रही है, तो उसी में उनके जो पुराने सुख और दुख है वो सभी उनको दिखाई देने लगते हैं व्यापारियों को। कंप कंप उठते लौ के संग कातर उर क्रंदन मूक निराशा, छीड़ ज्योति ने चुपके ज्यों गोपन मन को दे दी भाषा। लीन हो गई क्षण में बस्ती मिट्टी खपरे के घर आंगन भूल गया लाला अपनी सुध भूल गया सब ब्याज मूलधन। सकुची सी परचून किराने की ढेरी लग रही है तुच्छतर। इसी नीरव प्रदोष में आकुल उमड़ रहा अंतर जग बाहर। अनुभव करता लाला का मन छोटी हस्ती का सस्तापन। जाग उठा उसमें मानव और असफल जीवन का उत्पीड़न। तो इसमें क्या दिया हुआ है, कांप कंप कंप उठते लौ के संग, मतलब धीरे धीरे जो लौ के संग जो रोशनी हो रही है उसी के साथ कातर उर क्रंदन मूक निशा छीड़ ज्योति चुके जो, तो क्या है वो जो लौ जल रही है, छोटी छोटी सी जो लौ जल रही है डिबरी की, उसी के साथ उसके मन के जो भी दुख तकलीफ रोदन वो सभी क्या है बाहर आने लगते हैं। छीड़ ज्योति ने चुपके जो गोपन मन को दे दिया सा, और जो ढिबरी का जो हल्का हुआ धीमा हुआ जो लौ है, जो धीमी सी रोशनी है, उसने क्या गोपन मन, मन के जितने भी गुप्त विचार थे, मतलब जो अपने अंदर उन्होंने छिपा रखे थे, वो सभी क्या है बाहर आने लगते हैं। सब वो बाहर, मतलब जितने भी जिसको होता है ना हम ये विचार नहीं रखेंगे, नहीं सोचेंगे, उनको कहीं अपने दिल में कहीं हम छिपा के रखते हैं। तो वो क्या होता है, जब हम एकांत में कहीं बैठे होते हैं, कुछ नहीं होता हमारे आसपास, तो वो विचार हमारे बाहर आने लगते हैं। तो वो व्यापारी के, वो जो घर परचून की दुकान में जो व्यक्ति बैठा हुआ है व्यापारी, उसके मन के वो विचार बाहर आ रहे हैं।
लीन हो गई क्षण में बस्ती, यानी कि अब जो उन विचारों में खो गया ना, तो वो जिस बस्ती में बैठा है वो उसके लिए गायब हो गई। मिट्टी के खपरे घर आंगन, वो मिट्टी के जो घर बस्ती में थे वो भी सब गायब हो गए, क्योंकि वो अपनी यादों में जा रहा है। अब धीरे धीरे उसकी आंखों के सामने से ये सब चीजें गायब हो रही हैं। भूल गया लाला अपनी सुधि, और लाला क्या है, अपनी सुध बुध खो बैठा है, अब उसे कुछ याद नहीं है, अब वो अपनी यादों में जा चुका है। भूल गया सब ब्याज मूलधन, और उसने जितना भी ब्याज और मूलधन चढ़ाया है वो सब वो भूल गया। सकुची सी परचून किराने की ढेरी लग रही है तुच्छतर, और उसकी जो परचून की दुकान जिसपे वो बैठा हुआ है, जिसमें बहुत ही कम सामान है, वो उसे बहुत ही छोटी सी प्रतीत हो रही है। इसी नीरव प्रदोष में आकुल, मतलब इसी दुख में वो बहुत विचलित होकर उमड़ रहा है अंतर जग बाहर। और ये जो दुख, इतना तकलीफ जो उसको है, अंदर मन की जितनी भी तकलीफ है वो सभी बाहर आने लगती है। अनुभव करता लाला का मन, वो सारी तकलीफें लाला का मन अनुभव करने लगा। जिन तकलीफों को उसने कहीं एकदम छिपा के रखा था वो तकलीफें बाहर आ रही है और धीरे धीरे उसके मन को वो सारा एहसास हो रहा है उन तकलीफों का। छोटी हस्ती का सस्तापन, मतलब वो कितना छोटा है, उसके पास कुछ भी नहीं है, दुख है, तकलीफ है, उसको खाने को भी ठीक से नहीं है, तो वही उसकी छोटी सी हस्ती है, यानी कि वो बहुत ही छोटा व्यक्ति है। जाग उठा उसमें मानव, अब उस छोटे से व्यक्ति में भी क्या है, अब मानव जाग उठा, अर्थात मानव के क्या अधिकार होते हैं वो मानव वो सोचने लगा। और असफल जीवन का उत्पीड़न, मतलब जो उसका जीवन अब सफल नहीं हो पाया, क्योंकि हर चीज उसको मुहैया नहीं है, खाना भी ठीक से नहीं, कपड़े भी ठीक से नहीं, इस सिचुएशन में उसके अंदर उस तकलीफ के कारण उसके अंदर का जो मानव था वो जाग उठता है। मानव जाग उठने का तात्पर्य यहाँ है, वो अपने दुख तकलीफों के बारे में सोचता है कि क्यों नहीं हम, क्यों हमको इतने ज्यादा दुख तकलीफ है, इन सब चीजों पे वो विचार करने लगेगा। क्या दिया है इसका, कवि कवि कहता है गांव में निर्धनता का राज है, इसलिए कांपती लौ के साथ साथ उसके हृदय के में भी कंपन होता है। किसमें? जो परचून की दुकान पे लाला बैठा हुआ है। उसकी मूक निराशा की भावना कम प्रकाश में प्रकट होती है। इस समय जो हल्का प्रकाश हो रहा है वहीं उसके मन में समाई गुप्त बातों को प्रकट करता जान पड़ता है। उसके मिट्टी के कच्चे घर आंगन सब अंधकार में विलीन हो जाते हैं। इस निराशा भरे वातावरण में गांव का छोटा सा दुकानदार अपनी याद तक भूल जाता है। तो जो निराशा का अंधकार उसके आसपास स्थापित हो रहा है उसमें वो सब कुछ, यहाँ तक कि अपने आप को भी भूल जाता है। वह मूल धन और ब्याज का हिसाब लगाना भी भूल जाता है। उसकी परचून की दुकान सिमटी सी है, उसमें परचून का सामान भी बहुत कम है।
वह उसे बहुत छोटी लग रही है। इस मूक अंधकार के वातावरण में उसके मन का दुख उमड़ रहा है। इस समय गांव की दुकान का लाला अपने छोटे ओहदे के कारण अपने अंदर हीन भावना का अनुभव करता है और वह बेचैन हो जाता है। हीन कि उसे लगता है कि मैं बहुत ही छोटा हूं, ये अनुभव करता है और बहुत ही बेचैनी उसके अंदर पैदा हो जाती है। दैन दुख अपमान ग्लानि, चीर क्षुधित पिपाशा मृत अभिलाषा, बिना आय के क्लांति बन रही उसके जीवन की परिभाषा। जड़ अनाज के ढेर सदृश ही वह दीन भर बैठा गद्दी पर, बात बात सर झूठ बोलता कौड़ी सी स्पर्धा में मरमर। फिर भी क्या कुटुंब पलता रहते स्वच्छ सुघर वह परिजन, बना पा रहा वह पक्का घर, मन में सुख है जुटता है धन। सिस, सिसक गई कंधों की कदड़ी, ठिठुर रहा अब सर्दी में तन, सोच रहा बस्ती का बनिया घोर व्यवस्था का कारण। तो अब क्या उसके अंदर जो व्यवस्था पैदा हो रही है उसका क्या कारण है, क्यों इतनी सारी चीजें हो रही है, अब वो इस पैरा में बताई जाएंगी। क्या दिया है, दैन दुख अपमान ग्लानि, मतलब उसकी दयनीय दशा, उसके दुख, उसका अपमान सभी अब बाहर आ गया। चिर अब क्या है, हमेशा से ना वो पेट भर खाया है, ना ठीक ठीक से पानी पी पाया है, और उसके अंदर की जितनी भी इच्छाएं हैं वो सभी मर चुकी हैं। बिना आय की क्लांति बन रही उसके जीवन की परिभाषा, मतलब वो अच्छे से कमा ही नहीं पा रहा है, तो उसका जीवन भी जो है वो बहुत ही त्राहित त्राहित, मतलब बहुत ही तकलीफ में बीत रहा है। जड़ अनाज के ढेर सदस्य वह दिन भर बैठा गद्दी पर, मतलब अनाज का ढेर उसके आसपास है, सब कुछ है, मतलब जो एकदम नगण्य हो चुका है, खाली हो चुका है, ऐसी गद्दी पर वो बैठा हुआ है, मतलब वो लाला ऐसी गद्दी पर बैठ गया है। बात बात पर झूठ बोलता, कौड़ी सी स्पर्धा में मरमर, मतलब उसको थोड़ा थोड़ा पैसा मिल जाए इसलिए वो रह रहकर झूठ बोलता रहता है सबसे। फिर भी क्या कुटुंब पलता, मतलब अब वो झूठ बोल रहा है तो तब भी तो उसका कुछ नहीं, उसका कुटुंब भी नहीं पल पा रहा है। वह साफ स्वच्छ जो है कपड़े भी नहीं पहन पा रहा है, ना खुद पहन पा रहा है और ना ही परिवार वालों को साफ स्वच्छ कपड़े पहना पा रहा है। बना पा रहा वह पकड़ और पक्का घर भी नहीं बना पा रहा है। अगर वो झूठ बोल रहा है तो वो ये सभी चीजें नहीं कर पा रहा है। मन में सुख है जुटता है धन में, वो अपने मन में सुख रखता है लेकिन धन तो जुट ही नहीं रहा है। मन में क्या, उसके मन में भी सुख नहीं है और वो धन भी नहीं कमा पा रहा है, तो मतलब वो झूठ बोल रहा है और ये सब चीजें उसको नहीं मिल पा रही हैं। सिसक गई कंधों में कदड़ी, ठिठुर रहा अब सर्दी में तन, और उसके पास जो कपड़े थे वो सभी जो हैं वो फट गए हैं, जर्जर हो गए हैं और उस सर्दी में उसका शरीर कांप रहा है ठंड से।
सोच रहा बस्ती का बनिया घोर विवशता का कारण। अब वो बस्ती का जो बनिया है वो सोच रहा है कि मेरी इतनी विवशता का क्या कारण है, जो इतनी मेहनत के बाद, इतना सब करने के बाद भी मैं कुछ अपना अच्छा जीवन नहीं बिता पा रहा हूं, इसका क्या कारण है। तो पहले इसका अर्थ देखते हैं, फिर आगे कविता और पढ़ेंगे। गांव के लोग बड़े ही गरीब, बेइज्जती और नफरत के भावों को को भुगतते हैं। वे बिना खाए पिए भी रहते हैं। उनकी इच्छाएं मर गई हैं क्योंकि पैसे की कमी के कारण वह पूरी नहीं हो पाती हैं। उनके आय में उनके जीवन को दुख की परिभाषा बना दी। भाई आय बहुत कम है तो उनका दुख भी बहुत बहुत बढ़ता जा रहा है। गांव का दुकानदार निर्जीव अनाज की ढेरी के समान दिन भर दुकान की गद्दी पर बैठा रहता है। उसका सामान बहुत कम बिकता है, पैसे के लिए वह झूठ बोलता है। इतना करने के बाद भी उसका, उनका परिवार का क्या मत है। वह अपने लिए साफ कपड़े, पक्का घर नहीं बना पाता, वह सुख और धन दोनों नहीं जुटा पा रहा है। उसने चीथड़े पहने हुए उसका शरीर कांप रहा है। वह ऐसी मजबूरी वाला जीवन क्यों जी रहा है? मतलब वो यहाँ पर क्यों है? झूठ भी बोलता है तो उसके पास ये सब कुछ नहीं है, इसलिए वो बहुत विवश है कि आखिर उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। इसके आगे की कविता में क्या है? शहरी बनियों सा वाबी उठ क्यों बन जाता नहीं महाजन, रोक दिए किसने उसकी जीवन उन्नति के सब साधन। क्या यह क्या संभव नहीं व्यवस्था में जग की कुछ हो परिवर्तन। कर्म और गुण के समान ही सकल आय व्यय का हो वितरण। घुसे घरौंदे में मिट्टी के अपनी अपनी सोच रहे जन, क्या ऐसा कुछ नहीं फूंक दे जो सब में सामूहिक जीवन। मिलकर जन निर्माण करें जग, मिलकर भोग करें जीवन का। जन विमुक्त हो जन शोषण से, हो समाज अधिकारी धन का। तो अब इतना सब उसके करने के बाद उसके मन में निराशा आ गई है कि क्यों नहीं मैं इतना सब कर पा रहा। अब वो क्या बोल रहा है, शहरी बनियों सा वा उठकर क्यों बन जाता नहीं महाजन। तो वो क्यों नहीं, जो शहरी बनिए हैं वो उठ के अब महाजन बन चुके हैं, तो वो भी वैसा क्यों नहीं बन पा रहा है। रोक दिए किसने उसकी जीवन उन्नति के सब साधन, यानी कि उसका जीवन उन्नति करे उसके सारे साधन किसने रोक दिए, किसने उसके ऊपर ये सारी पाबंदियां लगा दी हैं कि वो उन्नति नहीं कर पा रहा है। क्या ये संभव नहीं, कहते क्या ये ये क्या ये मुमकिन नहीं है कि ऐसा हो जाए, क्या ये मुमकिन नहीं है व्यवस्था में जग की हो कुछ परिवर्तन। मतलब इस संसार में जो व्यवस्थाएं चल रही हैं, जो संचार चल रहा है, उसमें कुछ परिवर्तन हो।
क्या परिवर्तन? कर्म और गुण के समान ही सकल आय व्यय का हो वितरण। मतलब लोगों का जैसा कर्म है, जैसे उनके गुण हैं, उसी के अनुसार उनको पैसा भी मिले। सभी को समान रूप से पैसा मिले, जितना उनको कार्य कर रहे हैं उतना पैसा मिले, और जिसके अंदर जैसा गुण है उसको वैसा पैसा मिले। क्या ये संभव नहीं है? घुसे घरौंदे में मिट्टी के अपनी अपनी सोच रहे जन। और यहाँ मिट्टी के घरों में सब अपने अपने, मतलब यहाँ पर सभी अपने अपने घरों में बैठकर अपने ही अपने बारे में सोच रहे हैं। क्या ऐसा कुछ नहीं, यानी कि क्या ऐसा कुछ नहीं हो सकता है? फूक दे सब, सब में सामूहिक जीवन। जो जहां पर लोग सब अपने अपने बारे में सोच रहे हैं, क्या कुछ कोई ऐसा नहीं कर सकता कि यहाँ सभी सबके लिए सोचने लगे, सामूहिक रूप से सोचने लगे? क्योंकि जहां अगर हम अपने अपने लिए सोचते हैं तो प्रगति नहीं हो पाती, लेकिन जहां सब मिलकर सोचते हैं वहीं पर प्रगति होना शुरू हो जाती है। मिलकर जन निर्माण करें जग, मिलकर भोग करें जीवन। यानी कि सभी लोग जो हैं वो इस जग का निर्माण मिलकर करें और इस जीवन में जितनी भी सुविधाएं मिल रही हैं उन सभी का भोग सब लोग मिलकर करें। जन विमुक्त हो जन शोषण में से, और यहाँ पर जितने भी लोग हैं उनके साथ किसी भी तरीके का अत्याचार ना हो, ये सभी लोग इस अत्याचारों से मुक्ति पा जाएं। हो समाज अधिकारी धन का, और यहाँ का क्या ऐसा नहीं हो सकता कि यहाँ का जो समाज है वो अधिकारी मतलब उस धन की प्राप्ति का हकदार बने। अब इसकी व्याख्या कैसे करेंगे? गांव का दुकानदार सोचता है कि वह भी शहरी बनियों की तरह होता, आखिर किसने उसकी प्रगति को रोका है? आजकल संसार की जो व्यवस्था चल रही है उसमें बदलाव जरूर होना चाहिए। वह बदलाव ही हमारे जीवन की दशा को सुधार पाएगा, अतः समाज में समानता होनी चाहिए। लोगों के कामों और लक्षणों के आधार पर बंटवारा ही चाहिए, जबकि ऐसा नहीं हो रहा है। गांव के लोग अपने अपने कच्चे घरों में घुसकर अपने अपने बारे में सोच रहे हैं, किस प्रकार लोगों में सामूहिक जीवन आए, अर्थात सभी लोग एक समान सुविधा का उपयोग करें। इस नए संसार में सभी मिलकर सुविधाओं को बांटें, लोग शोषण मुक्त हो, किस प्रकार साम्यवाद कायम हो। मतलब किसी कोई भी ऐसा तरीका हो जिससे सभी का फायदा हो, किसी एक का ना हो के सभी का फायदा हो। आगे की कविता क्या है? दरिद्रता पापों की जननी, मिटे जनों के पाप ताप भय। सुंदर हो अधिवास वसन तन, पशु पर फिर मानव की हो जय। व्यक्ति नहीं जग की परिपाटी, दोषी जन के दुख क्लेश की। जन का श्रम जन में बट जाए, प्रजा सुखी हो देश की। टूट गया वह स्वप्न क्षणिक वणिक का, आई जब बुढ़िया बेचारी आध पाव आटा लेने।
लो लाला ने फिर डंडी मारी, चीख उठा घुंघू डालों में, लोगों ने पट दिए द्वार पर, निकल रहा बस्ती को धीरे, गाढ़ अलस निद्रा का अजगर। तो अब इसमें क्या है, दरिद्रता। अब वो सोच रहा था क्या ना, दरिद्रता की दरिद्रता पापों की जनी, यानी मतलब गरीबी जो है वो पापों को जन्म देती है। गरीबी, इससे पाप करने के लिए लोग, मतलब हमको, हमारे पास गरीबी गरीबी ना रहे, इसको हटाने के लिए लोग पाप करने लगते हैं। तो वही कहा है, जो गरीबी है वो पापों को जन्म देती है। मिटे जनों के पाप, ऐसा कुछ हो जाए कि लोगों के ये पाप मिट जाए, अर्थात उनकी गरीबी मिट जाए, उनकी जो तकलीफें हैं वो मिट जाएं और उनके जो डर हैं वो सभी मिट जाएं। सुंदर हो अधिवास वसंत तन में, और सभी को अच्छा घर, वसंत, वस्त्र, तन सभी को सुंदर सुंदर प्राप्त हो। पशु पर फिर मानव की जय हो, और जो पशु तत्व, हम लोग पशु जैसा जो जीवन जी रहे हैं वैसा जीवन जो छोड़कर हम मानव जीवन जीने लगे, अर्थात हम पशु पशु रहें और हम मानव मानव जैसा जीवन जिए, यानी कि पशुओं के ऊपर हमारी विजय हो, हम मानव जैसा जीवन जिए, पशुओं जैसा जीवन ना जिए। व्यक्ति नहीं जग की परपाटी, दोषी जन्मे कुछ दुख क्लेश की। और व्यक्ति क्या है, कोई भी व्यक्ति जो है वो जग का निर्माण नहीं कर सकता, कोई एक व्यक्ति जग का निर्माण नहीं कर सकता है, उसके लिए सामूहिक रूप से योगदान जरूरी होता है। दोषी जन के दुख क्ले, दुख क्लेश की जन का श्रम जन में बटे, और जो व्यक्ति दोषी हो उसको जो है पाप, मतलब उसको सजा मिले, और जो व्यक्ति श्रम कर रहा है वो सब उसको अच्छी तरीके से उसका श्रम दान मिले, अर्थात उसका उसको रुपया मिले। प्रजा सुखी हो देश की, और इस तरीके से क्या होगा, देश की प्रजा सुखी हो जाएगी। टूट गया वह स्वप्न वणिक का, आई जब बुढ़िया बेचारी आध पाव आटा लेने। अब वो वणिक यानी व्यापारी जो ये सब सोच रहा था, एकदम से उसका वो स्वप्न यानी कि उसका वो विचार टूट जाता है, क्योंकि एक बुढ़िया वहां पर आधा पाव आटा लेने के लिए आ गई है। लो लाला ने फिर डंडी मारी, अर्थात तराजू उठाया और उसने तौलना शुरू किया, यानी डंडी मारी, तराजू उठाया, तौलना शुरू किया और अपनी यादों को जो है उसने वापस अपने किसी हृदय के कोने में वापस भेज दिया। चीख उठा घुंघरू डालों पर, मतलब डालों पर जो है वो उल्लू कूकने लगा। लोगों ने अपने घरों के द्वारों को बंद कर लिया, निकल रहा बस्ती को धीरे, और धीरे धीरे इस पूरी बस्ती को जो है गाढ़ अलस निंद्रा का आंचल, और जो गाढ़ा अंधेरा और निंद्रा का जो अजगर है वो इस पूरी बस्ती को धीरे धीरे निगलने लगता है।
इसकी व्याख्या कैसे करेंगे? निर्धनता ही सारे पापों की जड़ है। यही निर्धनता सभी प्रकार के दुष्कर्म करती है। कवि की आकांक्षा है कि लोगों के जीवन से पाप, दुख, भय कम होना चाहिए, लोगों को सारी सुख सुविधाएं मिलनी चाहिए, तभी जानवर की भावना पर मनुष्यता की भावना की जय होगी। मतलब मनुष्य जो हम लोग अभी पशु जैसा, वो वणिक जो सोच रहा है कि हम अभी पशु जैसा जीवन जी रहे हैं, जब हमें सब में हम सभी लोगों को समान अधिकार मिलेंगे, पैसे मिलेंगे, दरिद्रता दूर हो जाएगी, तब हम लोग पशु जैसा जीवन नहीं मनुष्य जैसा जीवन जिएंगे। एक व्यक्ति दोषी ना होकर समस्त रूढ़िवादी परंपरा इसके लिए उत्तरदायी है। यदि सबकी मेहनत का फल सबको बराबर मिल जाए तो सारी जनता सुखी हो जाती है। गांव का दुकानदार इस प्रकार का स्वप्न देखता है, लेकिन वह टूट गया जब गांव की एक बूढ़ी स्त्री उससे आधा पाव आटा खरीदने आती है। कहीं दुकानदार डंडी मारकर तौलता है, अर्थात हंसकर आसमान की अर्थव्यवस्था के लिए वह स्वयं को ही दोषी देता, दोष देता है। इस तरह सारी धरती सो जाती है जैसे नींद का अजगर उसे निगल रहा हो। तो इस तरीके से संध्या के समय क्या-क्या मन में विचार उठ रहे हैं, वहां के लोगों में, वहां वहां के परिदृश्य में कैसे कैसे बदलाव हो रहे हैं, सब कुछ जो है सुमित्रा नंदन पंत जी ने अपनी इस कविता में हमारे सामने समेट कर प्रस्तुत किया। कविता लंबी थी क्योंकि संध्या की हर एक बारीकी को उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे सामने प्रस्तुत किया था। तो ये कविता हमको बहुत कुछ समझा रही है कि गरीब लोगों का जीवन कितना दुष्कर होता है। तो कोशिश करिए कि अपने आसपास जो लोग हैं उनके ऊपर किसी भी तरीके का अत्याचार नहीं हो। ये हर एक पार्ट, हर एक कविता हमसे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कहती है। उसी तरह इस कविता ने भी हमसे यही आग्रह किया है। तो ये व्याख्या ही खत्म करते हैं। इसके प्रश्न उत्तर के लिए हमारे नेक्स्ट वीडियो का वेट करिएगा। Thank you.